साहिल शालिनी को टेस्ट के बहाने और अंदर ले गया। फिर जैसा जैसा साहिल कहता रहा, शालिनी करती गई। शालिनी को साहिल ने टेबल के साथ झुककर खड़ा होने को कह दिया और जैसे ही शालिनी एक्सरे के लिए झुकी, साहिल ने अपने ही औजार से उसका टेस्ट कर डाला।
और बता साहिल, क्या हाल चाल, घर परिवार सब कैसा है, हॉस्पिटल में काम वगैरह कैसा चल रहा है?
घर पर सब ठीक है मुकेश भाई, पर हॉस्पिटल में तो यार बस उल्टे सीधे केस देखकर दिमाग बहुत खराब होता है।
अब यार साहिल, हॉस्पिटल का काम तो ऐसा ही है यार, कोई कैसे बीमार है, कोई कैसे बीमार है।
हाँ यार, डॉक्टर बनने में पैसा होता है, लेकिन साला ये काम आसान नहीं है।
ये है साहिल और मुकेश, कॉलेज के वक्त के दो बहुत ही पुराने दोस्त। कॉलेज खत्म हुआ तो साहिल ने डॉक्टर बनने का फैसला किया और वहीं दूसरी तरफ मुकेश अपना बिजनेस करना चाहता था। दो पक्के दोस्तों ने अपने अलग अलग रास्ते चुने और भगवान की दुआ से उन दोनों को कामयाबी भी मिल गई। आज शहर में साहिल का अपना बड़ा एक अस्पताल है और वहीं दूसरी तरफ मुकेश की आज एक बहुत बड़ी कपड़ों की कंपनी है और दोनों ही दोस्तों ने शादी भी कर ली है। ये है मुकेश की धर्मपत्नी शालिनी। मुकेश और शालिनी की शादी को लगभग अभी एक साल ही हुआ है। अक्सर साहिल रात को हॉस्पिटल का काम खत्म कर मुकेश के घर ड्रिंक पीने आ जाता है।
चल यार निकलता हूँ मैं, अब भाभी जी को भी सोना होगा।
सही कह रहा तू यार साहिल, वैसे ही हमने एक एक पैक करके बहुत देर कर दी, उसे गुस्सा आ गया तो हमारी दारू पार्टी बंद करवा देगी वो।
चल ठीक है, फिर मैं निकलता हूँ, पहले सीधा हॉस्पिटल जाऊँगा, फिर कुछ मरीज वगैरह देखकर घर निकल जाऊँगा।
सही है यार, आता रहा कर ऐसे ही, तू होता ना तो तेरे साथ कंपनी लेके मैं भी एक आध पैक लगा लेता हूँ।
हाँ, जब टाइम मिलेगा तो फिर से लगाऊंगा चक्कर। गुड नाइट भाभी जी, कभी आप भी घर आइए टाइम निकाल के।
साहिल, जैसे ही टाइम मिलेगा मैं ज़रूर आऊँगी। Good night.
आप हर बार यही बहाना लगाती हैं। चलिए गुड नाइट।
मैं ज़रा आया साहिल को गाड़ी तक छोड़ के।
तू कहाँ आ रहा है? तूने पी रखी है, तू जा वापस, मैं चला जाऊंगा।
चल ठीक है भाई, ध्यान से जाना, गाड़ी स्लो चलाना। Good night.
Mukesh के घर साहिल का आना हफ्ते में दो से तीन दफ़ा हो जाता था, लेकिन शालिनी ने कभी साहिल से खुलकर बात नहीं की थी। उनके बीच बस हाय हेलो होती और साहिल अपनी शराब पीकर निकल जाता।
चलो शालिनी, मैं सोने जा रहा हूँ रूम में, तुम भी अपना काम ख़त्म करके सोने की तैयारी करो।
सोने के नाम से शालिनी बहुत खुश हो जाती और हो भी क्यों ना, उनकी हाल ही में तो एक साल पहले शादी हुई थी। शालिनी ने भी अपना सारा काम समेटा और भागकर कमरे में आ गई।
मुकेश, तुम सो भी गए? ये तो गलत बात है यार, मैं तुम्हारे लिए तो भागकर रूम में आई हूँ। मुकेश यार उठो ना प्लीज़, मैं पूरा दिन तो यार घर पर तुम्हारा इंतज़ार करती हूँ और तुम्हें कोई इंटरेस्ट ही नहीं है।
शालिनी प्लीज़ सो जाओ ना यार, तुम्हें पता है ना मैंने पी रखी है आज, प्लीज़।
कल तुमने कहा था मैं थका हुआ हूँ और आज कह रहे हो कि पी रखी है। कोई कहेगा हमारी शादी को सिर्फ एक साल ही हुआ है।
तुम्हें पता है ना सुबह हमें पार्टी में भी जाना है, अभी नींद पूरी नहीं हुई तो फिर पूरा दिन सर दर्द होगा। कल करेंगे यार, पक्का प्रॉमिस।
कल करेंगे? वो कल कभी नहीं आएगा मुकेश, तुम सो जाओ, I will manage.
बस इतना कहकर मुकेश फिर से सो गया। लेकिन शालिनी को नींद कहाँ आने वाली थी? उसकी आंखों से नींद कोसों दूर जा चुकी थी। शालिनी रात भर जागती रही और पूरा शहर बेसुध हुए सो रहा था।
शालिनी जल्दी आओ यार, पार्टी को लेट हो रहे हैं, सब चले जाएंगे तब हम वहाँ पहुँचेंगे। जब तुम्हें पता है तुम्हें तैयार होने में इतना टाइम लगता है तो थोड़ा जल्दी उठ जाती।
उठूंगी तो तब जब सोऊंगी। एनीवेज मैं तैयार हूँ, चलो तुम।
वाह यार, तुम तो कमाल लग रही हो।
पर तुम्हें इससे क्या फर्क पड़ता है? तुम्हें कौन सा कुछ करना है?
अच्छा ठीक है, अभी हम पार्टी के लिए लेट हो रहे हैं, हम घर आके इस बारे में लड़ लेंगे, ठीक है? चलो तुम।
भाड़ में जाओ तुम। ओह शिट, मुझे क्या हो रहा है? ओ my God, Mukesh मुझे चक्कर आ रहे हैं, मेरा सिर घूम रहा है।
शालिनी, शालिनी ठीक तो हो तुम? क्या हुआ तुम्हें शालिनी?
मुकेश मेरी मदद करो, मुकेश उठाओ मुझे, मुकेश उठाओ मुझे, मुकेश मुझे चक्कर आ गए एकदम से।
अरे अरे शालिनी क्या हुआ तुम्हें? शालिनी
मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा रहा है।
अरे रे शालिनी, तुम भी ना इतना लड़ती हो यार, तुम्हारा हर टाइम गुस्सा सिर पर चढ़ा रहता है तो होगा ही ना ये।
मुकेश मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं लग रही मुझे हॉस्पिटल ले चलो मुकेश।
पर शालिनी तुम्हारी आवाज़ कैसे बदल गई? तुम्हारी आवाज़ तो बिल्कुल चेंज हो गई।
सारी रात की जागी शालिनी सुबह चक्कर खा के गिर गई। दोनों तैयार तो हुए थे पार्टी में जाने के लिए, लेकिन शालिनी की तबीयत बिगड़ने की वजह से दोनों को अस्पताल जाना पड़ा।
मुझे बचा लो मुकेश, मुझे बचा लो, मुझे हॉस्पिटल ले चलो।
अरे घबराती क्यों हो शालिनी, अभी सीधा साहिल के हॉस्पिटल चल रहे हैं, वो तुम्हें एक इंजेक्शन देगा, तुम ठीक हो जाओगी।
शालिनी की बिगड़ती तबीयत के चलते मुकेश ने गाड़ी भगाई और सीधा साहिल के अस्पताल के बाहर लाके खड़ी कर दी।
शालिनी आओ फटाफट, अभी साहिल अस्पताल में ही होगा, उसे तुम्हारा चेकअप करवा लेते हैं। एक्सक्यूज़ मी, ये डॉक्टर साहिल कहाँ मिलेंगे?
डॉक्टर साहिल तो ये साथानी लैब में, आप वहाँ चले जाइए।
वो फ्री है ना, कोई पेशेंट तो नहीं है उनके पास?
नहीं नहीं, वो फ्री है, आप जाइए, आराम से दिखाइए।
शालिनी आओ फटाफट।
शालिनी बहुत किस्मत वाली थी क्योंकि डॉक्टर साहिल अभी अपने अस्पताल में मौजूद था।
अरे यार साहिल, अच्छा हुआ तो अभी अस्पताल में मिल गया, मुझे तो लगा तू घर निकल गया होगा।
अरे नहीं नहीं भाई, मैंने कहाँ जाना है, मैं तो अस्पताल में ही हूँ।
अरे नहीं, मुझे लगा कि तू कहीं किसी पेशेंट वगैरह को देखने कहीं ऊपर नीचे ना निकल गया हो ना।
अरे शालिनी भाभी भी साथ में आई है, क्या हुआ? तुम दोनों तो पार्टी में जाने वाले थे ना?
यार हम रेडी तो पार्टी में जाने के लिए हुए थे, फिर इसे एकदम से चक्कर आ गए और ये गिर पड़ी, तो मैं सीधा इसे पार्टी की जगह तेरे पास ले आया।
ओ ये तो तूने अच्छा किया, चल मैं अब इनका चेकअप कर लेता हूँ। आइए भाभी जी, उस तरफ रूम में आ जाइए।
साहिल शालिनी का चेकअप करने के लिए उसे अस्पताल के कमरे में ले जाने लगा।
अच्छा मुकेश सुन, तू यहीं रुक, मैं जरा भाभी का चेकअप कर लूँ एक बार।
अरे मैं भी चलता हूँ ना यार साथ, शालिनी थोड़ा घबरा रही है।
नहीं नहीं तू यहाँ रुक, मैं हूँ भाभी के साथ, टेंशन मत ले। आइए भाभी जी अंदर आ जाइए।
साहिल शालिनी को कमरे में अकेले ही ले आया।
आइए भाभी जी घबराइए नहीं, इस टेबल पे लेट जाइए, मैं आपका चेकअप कर लेता हूँ।
पर साहिल यहाँ तो तुम और मैं अकेले हैं, कोई भी लेडी डॉक्टर नहीं है।
आप घबराते क्यों हैं भाभी जी, मैं हूँ ना, आप टेंशन मत लीजिए और अपनी बॉडी को बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दीजिए।
साहिल मुझे अच्छा नहीं लग रहा, प्लीज किसी लेडी डॉक्टर को बुला लो।
It's okay भाभी जी, अब अपनी आप टांगे थोड़ी सी खोल लो, मैं आपका चेकअप कर लेता हूँ नीचे से।
भाभी जी इतनी टांगों से बात नहीं बनेगी, एक काम करिए आप अपनी स्कर्ट उतार दीजिए।
साहिल की ये बात सुन पहले शालिनी घबराई, लेकिन उसके पास दूसरा और कोई चारा नहीं था। और वहीं दूसरी तरफ बाहर बैठा मुकेश इंतजार कर रहा था शालिनी के कमरे से बाहर आने का, लेकिन अंदर साहिल का चेकअप करना कुछ और ही मोड़ ले रहा था।
हाँ भाभी ये हुई ना बात, एक काम करिए थोड़ी सी और टांगे खोल लीजिए, मुझे अच्छे से दिखेगा।
जैसा जैसा साहिल कहता गया शालिनी करती गई। शालिनी को भी अब साहिल का ये खेल समझ आ रहा था। चक्कर का इलाज करने के लिए साहिल को नीचे का चेकअप करने की क्या ज़रूरत थी।
साहिल मुझे तो चक्कर आ रहे थे ना, तो तुमने मेरे कपड़े उतार के मेरा चेकअप क्यों किया?
वो इसलिए भाभी जी क्योंकि मैं देखना चाहता था आपके बीच और मुकेश के बीच सब ठीक तो है।
तो फिर क्या देखा तुमने साहिल?
मैंने ये देखा भाभी जी कि आपके और मुकेश के बीच कुछ संबंध अच्छे नहीं है।
सही कहा तुमने साहिल, उनके पास मेरे लिए टाइम ही नहीं है।
चलिए कोई बात नहीं, घबराइए नहीं, आपका एक टेस्ट करना है, आप इस तरफ आ जाइए एक्सरे मशीन के पास। वहीं टेबल के पास झुककर खड़ी हो जाइए भाभी जी, मैं भी आपका एक्सरे कर लेता हूँ।
साहिल शालिनी को टेस्ट के बहाने और अंदर ले गया। फिर जैसा जैसा साहिल कहता रहा शालिनी करती गई। शालिनी को साहिल ने टेबल के साथ झुककर खड़ा होने को कह दिया और जैसे ही शालिनी एक्सरे के लिए झुकी, साहिल ने अपने ही औजार से उसका टेस्ट कर डाला। शालिनी ने भी साहिल को कुछ ना कहा और चुपचाप अपना टेस्ट करवाती रही। और बाहर बैठा मुकेश यही सोचता रहा कि अंदर शालिनी का इलाज चल रहा है।
अभी कैसा फील हो रहा है भाभी जी?
हाँ साहिल, अभी मैं फ्रेश फील कर रही हूँ।
कोई बात नहीं भाभी जी, अगर मुकेश के पास आपके लिए टाइम नहीं तो मैं तो हूँ ना, आ जाइए बाहर कपड़े पहनकर। अरे मुकेश कॉन्ग्रेचुलेशंस, भाभी जी अब बिल्कुल ठीक है।
क्या बात है साहिल, तभी तो मैं उसे कहीं और लेकर नहीं गया, सीधा तेरे पास ले आया। हुआ क्या था उसे?
अरे कुछ नहीं यार, थोड़ी सी गैस हो गई थी, मैंने बस इंजेक्शन डाला और गैस निकल गई।
ये खाती भी तो इतना है ना यार, उल्टा सीधा, इसे कितनी बार बोला डाइट कर ले, सुन लिया क्या कह रहा है, गैस हो गई थी।
हाँ अब आगे से ध्यान रखूंगी।
चल यार साहिल, अब मैं निकलता हूँ, आज तो पूरा दिन मेरा हॉस्पिटल में ख़राब हो गया, इसको भी थोड़ा रेस्ट करना होगा।
हाँ हाँ चलो कोई बात नहीं, अगर भाभी जी को कुछ भी होता है तो, तो सीधा यहाँ ले आना, बिल्कुल भी शर्माना मत।
चलो शालिनी घर चलें।
बाय साहिल, तुमने बहुत अच्छा इलाज किया मेरा।
हजार बार समझाया था तुम्हें, थोड़ा खाने पे कंट्रोल कर लो, पर नहीं, तुम्हें तो चाट पकौड़ी खानी है, लंड पकौड़ी खानी है। खा लिया, देख लिया कितनी तबीयत खराब हो गई थी आज।
बस करो यार मुकेश, मैं भी हॉस्पिटल से ही हूँ, तुमने मुझे सुनाना शुरू कर दिया, मुझे थोड़ा तो रेस्ट करने दो।
वक्त हो चला था रात के साढ़े बारह बजे का। पूरा शहर रात की चादर ओढ़े सो रहा था और यहाँ मुकेश भी सोने की पूरी तैयारी में था। शालिनी भी बिस्तर पर लेटी नींद का इंतजार कर रही थी। अभी मुकेश की आंख लगने ही वाली थी कि शालिनी ने अपना सिर पकड़कर जोर जोर से रोना शुरू कर दिया।
मुकेश जल्दी उठो, मुझे बहुत तेज चक्कर आ रहे हैं। मुकेश, मुकेश मेरे सर में बहुत तेज दर्द हो रहा है, मुझे फिर से वही सुबह जैसे चक्कर आ रहे हैं, मुझे जल्दी से हॉस्पिटल ले चलो।
अरे यार शालिनी क्या मुसीबत है, कम से कम रात में सोने तो दो। रात के साढ़े बारह बज रहे हैं, पता नहीं अब साहिल भी हॉस्पिटल में मिलेगा या नहीं।
हाँ साहिल, सॉरी यार, वो रात को साढ़े बारह बजे परेशान कर रहा हूँ। वो यार शालिनी के फिर से सर में दर्द होने लगा और चक्कर से आने लगे। अच्छा तो तू हॉस्पिटल में है अभी? अच्छा ठीक है, हाँ तो ठीक है, मैं लेके पहुँच रहा हूँ उसको भी। हाँ हाँ बस दस पंद्रह मिनट में पहुँच जाऊँगा। ओके ओके बाय। चलो शालिनी फटाफट, साहिल अभी हॉस्पिटल में ही है, वो देख लेगा तुम्हें, जल्दी चलो।
रात साढ़े बारह बजे शालिनी के ज़ोर ज़ोर से रोने पर मुकेश भागा और शालिनी को फिर से साहिल के अस्पताल ले गया। अब शालिनी को सच में चक्कर आ रहे थे या फिर वो साहिल से मिलने का ड्रामा कर रही थी, ये तो कोई नहीं जानता था सिवाय खुद शालिनी के। आगे की कहानी जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए।